श्री इम्रान हुसेन टाक उपनिरीक्षक जम्मू एवं कश्मीर पुलीस मर्नो परांध दिनांग 17 नवंबर 2017 को एक वाहन जो श्री नगर के जकूरा क्शेत्र की ओर आगे बढ़ रहा था उसमें आतंक वादी होने की सूचना श्री नगर पुलीस द्वारा भेजे जाने पर पुलीस टेशन जकूरा और SDPO जकूरा की पूर्ण कमान में उपनिरीक्षक श्री इम्रान हुसेन टाक के नेत्रित्व में पुलीस शेत्र श्री नगर द्वारा संयुक्त नाकाबंदी पिर भी वाहन में सवार व्यक्तियों ने गोला बारी कर दी जिससे उपनिरीक्षक श्री टाक गंभी रूप से घायल हो गये इसके बावजूद उन्होंने असाधारन बहदुरी का परिचे देते हुए जवाबी गोला बारी कर दी जिससे आतंक वादी घायल हो गया अपनी कुशाग्रदा का प्रयोग करते हुए उन्होंने कार चालक पर गोली बारी की जिससे वाहन का संतुलन बिगड़ गया भागने की कोशिश में आतंक वादियों ने अंधा धुंद गोली बारी कर दी घावों से लगातार रक्तस्राव के बावजूद उन्होंने आतं अपसा सहायता को मना कर गोली बारी के साथ आतंक वादियों का पीछा करना जारी रखा उन्होंने आतंक वादियों को इस तरह चुनोती दी मानों कि वो किसी भी प्रकार से घायल नहीं है जिसके परिणाम सुरूप वो एक प्रमुख आतंक वादियों का मुकाबला करने के दौरान वो उनके इतने नस्दीक पहुँच गए कि उन्होंने अपने कुछ साथियों के साथ दूसरे आतंगवादी को अपने कब्जे में लेकर उसे गिरफतार कर लिया लेकिन अपने गंभीर जखमों के वजह से वे शहीद हो गए। स्वर्गेश्री इम्रान हुसेन टाक की पत्नी श्रीमती गुलनास अख़तर स्री आशिक हुसेन मलिक विशेश पुलिस कार्मिक जमु इवं कश्मीर मरनु परांत स्री आशिक हुसेन मलिक जमु इवं कश्मीर के अनंतनाग जिले में विशेश पुलिस कार्मिक के रूप में टैनाथ थे 21 जून 2018 को गाउं के एक मकान में आतंकवादी होने की सूचना मिलने पर राश्ट्री राइफल्स एवं केंद्री रिजर्ब पुलिस बल की साहता से एक संयूक्त तलाशी अभियान चलाया गया तलाशी अभियान के दौरान आतंकवादियों ने घेराबंदी तोड़कर वहां से भाग निकलने के उदेश्च से अंधा धुंद गोलियों की पौचार शुरू कर दी श्री आशिक हुसाइन मलिक ने सुएच्छा से एक प्रहारक दल का नेत्रितु करने का निरने लिया और आतंकवादियों की गोलियों का जवाब देते हुए आगे बढ़े तथा अपने प्राणों की परवाह ना करते हुए उनके अत्यंत करीब पहुँच गए बेहत नजदीक से हु रही आमने सामने की गोली बारी के दौरान श्री आशिक हुसेन मलिक गोली लगने से गंभीर रूप से खायल हो गए एवं अंततह वीर गती को प्राप्त हुए उनके अदम में साहथ की प्रेरना से चारों सशक्त आतंक बादियों को मार गिराया गया अदम में शॉर्य अनुकरणी रास्ट्र प्रेम का परिचे देते हुए श्री आशिक हुसेन मलिक ने देश सेवा में अपना सर्भोच बलिदान दिया स्वर्गिय श्री आशिक हुसेन मलिक की माता श्री मती शाहजादा बानो इबंपिता श्री मुहम्मद मकबूल मलिक क्यों तॉल्ट मक की का एंपिता शाया कि का सरय पूलाया की श्री जाफ पार कि एंपिता श्री श्री झागे ज़ु़ है और ड्री बाले शिक हुआ AGP झाल झाल